Hello everyone, welcome to exam orbit classes. आज के क्लास में डिस्कस करेंगे 10 मार्च का most important current affairs. Friends, current affair के साथ साथ इस क्लास में हम लोग स्टैटिक जीके भी कवर करेंगे, साथ ही कल की क्लास का क्विक रिवीजन भी कराया जाएगा। क्लास के लास्ट में कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे जिनके आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। फ्रेंड्स, इस क्लास की PDF आप सभी को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं, डिस्कस करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन। किस संस्थान में सुपर कंप्यूटर परम गंगा को स्थापित किया गया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए आईआईटी रुड़की में। आईआईटी रुड़की में made in India petascale super computer यानी परम गंगा को इंस्टॉल किया गया है। परम गंगा को नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत तैयार किया गया है। परम गंगा सुपर कंप्यूटर को centre for development of advance computing यानी कि सीडैक ने तैयार किया है। अब डिस्कस कर लेते हैं कंप्यूटर से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं उनके बारे में। भारत के सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर परम प्रवेगा को कौन से राष्ट्रीय संस्थान में स्थापित किया गया है? भारतीय विज्ञान संस्थान, जो कि कहाँ पर है? बेंगलोर में। भारत में सुपर कंप्यूटर का जनक किसे कहते हैं? डॉक्टर विजय भाटकर को। देश का पहला सुपर कंप्यूटर है परम 8000। भारत का सब भारत का स्वदेश विकसित प्रथम सुपर कंप्यूटर का क्या नाम है? परम सिद्धि सुपर कंप्यूटर। किस देश ने सिमोग्र नामक सुपर कंप्यूटर को लॉन्च किया है? ईरान ने। अब आप लोग मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि ईरान की कैपिटल क्या है। दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर कौन सा है? फुकाकू, जिसे जापान ने विकसित किया है। विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर कौन सा है? एनिएक। भारत का पहला quantum computer simulator tool kit यानी क्यू सिम को किसने विकसित किया है? आईआईटी रुड़की, आईआईएससी बेंगलोर और सीडैक ने मिलकर इसको बनाया है। मानव कंप्यूटर के रूप में किसे जाना जाता है? शकुंतला देवी को। विश्व में सुपर कंप्यूटर के जनक के किसे कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज को। वर्ल्ड वाइड वेब यानी डब्ल्यू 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 का आविष्कार किसने किया है? ब्रिटिश वैज्ञानिक टिम बर्नर्स-ली ने। भारत में इंटरनेट की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को विदेश संचार निगम लिमिटेड द्वारा की गई थी। फ्रेंड्स, अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप लोगों को क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस देश ने पृथ्वी की निचली कक्षा में अपना दूसरा उपग्रह नूर टू प्रक्षेपित किया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी ईरान ने। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में।
ईरान ने पृथ्वी की निचली कक्षा में अपना दूसरा उपग्रह नूर टू प्रक्षेपित किया है। नूर का मतलब फारसी में रोशनी है। ईरानी सेना ने अपना पहला नूर उपग्रह 2022 में प्रक्षेपित किया था। इस प्रक्षेपण से ही दुनिया को उसके अंतरिक्ष कार्यक्रम की जानकारी मिली थी। अब डिस्कस कर लेते हैं top five missile latest current affair quick revision. S four S five hundred missile प्रणाली का सफल परीक्षण किसने किया है? रसिया ने। नौसैनिक संस्करण ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किसके द्वारा किया गया है? तो फ्रेंड्स याद रखना है भारत के द्वारा। अग्नि फाइव बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किसने किया है? भारत ने। किस देश ने खैबर बस्टर मिसाइल का अनावरण किया है? ईरान ने। हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल जिरकॉन का सफल परीक्षण किसके द्वारा किया गया है? रसिया के द्वारा। अब डिस्कस कर लेते हैं ईरान के बारे में। जैसा कि आप लोग मैप में ईरान की लोकेशन देख सकते हैं। फ्रेंड्स याद रखिएगा कि कैस्पियन सी से ईरान की सीमा लगती है। अब आप लोग मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि किन किन देशों की सीमा कैस्पियन सागर से लगती है। ईरान की राजधानी तेहरान है, मुद्रा ईरानी रियाल है, वर्तमान राष्ट्रपति हैं इब्राहिम रईसी। चाबहार बंदरगाह कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स याद रखना है ईरान में, जबकि ग्वादर कहाँ पर है? पाकिस्तान में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस राज्य के मानस नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व में गैंडों और बाघों की आबादी में तेज वृद्धि देखी गई है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए असम। आइए डिस्कस कर लेते हैं असम के बारे में। जैसा कि मैप में आप लोग असम की लोकेशन देख सकते हैं। असम की राजधानी दिसपुर है, मुख्यमंत्री हिमंत विश्व शर्मा है, राज्यपाल जगदीश मुखी हैं, विधानसभा सीटों की संख्या 126 है, राज्यसभा सीटों की संख्या 7 है और लोकसभा सीटों की संख्या है 14। किस प्रदेश को पूर्व का प्रवेश द्वार कहा जाता है? तो फ्रेंड्स याद रखना है असम को। भारत में बांस का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है असम। प्रमुख लोक नृत्य है बिहू। आधिकारिक भाषा है असमिया। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? माजुली द्वीप, जो कि कहाँ पर है? असम राज्य में, और ब्रह्मपुत्र नदी पर ये बनाया गया है। असम के प्रमुख नेशनल पार्क और अभ्यारण्य हैं काजीरंगा नेशनल पार्क। फ्रेंड्स याद रखिएगा कि सैटेलाइट फोन का उपयोग करने वाला देश का पहला नेशनल पार्क कौन सा है? Kaziranga. Manas national park, Nameri national park, Dibru Saikhowa national park और पोबीतोरा वन्यजीव अभ्यारण्य, ये सभी कहाँ पर हैं? असम में हैं। एशिया की सबसे पुरानी रिफाइनरी और कच्चे तेल का जन्म स्थान है डिगबोई, जो कि असम राज्य में है। प्रमुख नदियां हैं ब्रह्मपुत्र, सुबनसिरी, धनसिरी, दिबांग, बराक और मानस। अब आप लोगों को बताना है कि ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम कहाँ से होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए टी राजा कुमार को। सिंगापुर के रहने वाले टी राजा कुमार को दुनिया के एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और anti terrorism financing agency financial action task force का अध्यक्ष बनाया गया है। आपको बता दें कि उनकी नियुक्ति दो साल के निर्धारित कार्यकाल के लिए है, जो एक जुलाई से शुरू होगी। टी राजा कुमार को जर्मनी के डॉक्टर मार्कस प्लियर के स्थान पर चुना गया है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स को उन्नीस सौ नवासी में जी सेवन द्वारा मनी लॉन्ड्रिंग, आतंकवाद और प्रसार वित्त को रोकने और उसका मुकाबला करने के लिए स्थापित एक अंतर सरकारी संगठन है। अब डिस्कस कर लेते हैं टॉप फाइव अध्यक्ष नियुक्तियाँ, latest current affair quick revision. केंद्र सरकार ने दूरसंचार विभाग निपटान और अपीलीय न्यायाधिकरण का अध्यक्ष किसे बनाया है? डीएन पटेल को। हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड का गैर कार्यकारी अध्यक्ष किसे बनाया गया है? नितिन परांजपे को। कर्मचारी चयन आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? एस किशोर को। आगे डिस्कस करेंगे प्रोफेसर भूषण को राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यापन परिषद का जो कि कहाँ पर है? बेंगलोर में है। इसका कार्यकारी समिति का इन्हें अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है एम जगदीश कुमार को। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किस राज्य में अमित शाह ने राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान यूनिवर्सिटी की आधारशिला रखी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी त्रिपुरा में, जैसा कि आप लोग पिक में देख सकते हैं। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। अमित शाह ने त्रिपुरा में राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान यूनिवर्सिटी की आधारशिला रखी है, जो पूर्वोत्तर में इस तरह का पहला संस्थान होगा। इस यूनिवर्सिटी का मुख्यालय कहाँ पर है? गुजरात के गांधीनगर में। इस यूनिवर्सिटी की दो अन्य कैंपस नई दिल्ली और गोवा में कार्यरत हैं। अब डिस्कस कर लेते हैं महत्वपूर्ण जानकारियां परीक्षा की दृष्टि से। मेजर ध्यानचंद खेल यूनिवर्सिटी कहाँ पर बन रही है? मेरठ, उत्तर प्रदेश में। ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी कहाँ पर है? कुशीनगर में। रेल यूनिवर्सिटी की स्थापना कहाँ पर हुई है? गुजरात में। सिंधु यूनिवर्सिटी बन रही है लेह लद्दाख में। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने Kalpana Chawla centre for research in space and science technology का उद्घाटन कहाँ पर किया है? चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस राज्य सरकार ने युवाओं के कौशल के लिए नान मुधुवन योजना शुरू की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तमिलनाडु सरकार ने। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस योजना के बारे में। तमिलनाडु सरकार ने युवाओं के कौशल के लिए नान मुधुवन योजना शुरू की है, जिसके तहत राज्य में सालाना लगभग 10 लाख युवाओं में कौशल विकसित करना, उन्हें देश के लाभ के लिए अपनी प्रतिभा का एहसास करने में मदद करना है। सरकार ने इस योजना के एक नए सरकार ने इस योजना के साथ ही इसके लिए एक नया पोर्टल भी लॉन्च किया है। अब डिस्कस कर लेते हैं टॉप फाइव योजना लेटेस्ट करंट अफेयर। प्रधान पीएम केयर फॉर चिल्ड्रन योजना को केंद्र द्वारा कब तक के लिए बढ़ाया गया है? 28 फरवरी 2022। इस योजना की घोषणा भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा 29 मई 2021 में की गई थी। सौभाग्य योजना के तहत कौन सा राज्य अव्वल रहा है? तो फ्रेंड्स याद रखना है राजस्थान। हाल ही में भारत और आसियान देशों ने डिजिटल कार योजना 2022 को मंजूरी दी है। सरकार ने राज्य पुलिस बलों के आधुनिकीकरण की योजना को कितने सालों तक जारी रखने की मंजूरी दी है? तो फ्रेंड्स याद रखना है पाँच सालों तक। हाल ही में केंद्र सरकार ने रूसा योजना को कब तक जारी रखने की मंजूरी दी है? 2026 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पूसा कृषि मेला कब से आयोजित किया जा रहा है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी 9 मार्च से 11 मार्च तक। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस मेले के बारे में। इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट के प्रसिद्ध वार्षिक मेले का आयोजन 9 मार्च से 11 मार्च के बीच किया जा रहा है। इस बार मेले की थीम है तकनीकी ज्ञान से आत्मनिर्भर किसान रखी गई है। किसानों को इस मेले का बेसब्री से इंतजार रहता है क्योंकि इसमें उन्हें इस बात की जानकारी मिलती है कि खेती किसानी में क्या नया हो रहा है। इस मेले में पूसा बासमती की चार नई किस्मों पर फोकस किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस राज्य की पुलिस को आर्टिफिशियल डेटा एनालिटिक्स का परीक्षण मिलेगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए केरल राज्य की पुलिस को। अब डिस्कस कर लेते हैं top five Kerala latest current affair. Lokayukta शक्तियों को कमजोर करने के लिए किस राज्य सरकार ने अध्यादेश लाने की घोषणा की है? केरल सरकार ने। किस राज्य ने स्वच्छ ऊर्जा तकनीक विकसित करने के लिए सोशल अल्फा के साथ समझौता किया है? केरल सरकार ने। कौन सा उच्च न्यायालय देश का पहला कागज रहित उच्च न्यायालय बन गया है? केरल उच्च न्यायालय। स्वास्थ्य सूचकांक 2021 में किस राज्य को लगातार चौथी बार प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? केरल को। किस राज्य का पहला कार्वा पार्क बागामोन में बनेगा? तो फ्रेंड्स याद रखना है केरल राज्य का। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने फीचर फोन के लिए किस नामक यूपीआई आधारित पेमेंट प्रोडक्ट लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यूपीआई 123 पे। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने फीचर फोन के लिए यूपीआई 123 पे नामक यूपीआई आधारित पेमेंट प्रोडक्ट लॉन्च किया है। इससे ग्राहक फीचर फोन के जरिए स्कैन एंड पे के अलावा लगभग सभी लेन देन कर सकेंगे और इससे लेन देन करने के लिए इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत नहीं होगी। अब डिस्कस कर लेते हैं आरबीआई से रिलेटेड कुछ important fact. Reserve Bank of India की स्थापना की गई थी 1 अप्रैल 1935 में। मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है? आरबीआई को। भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास में। भारतीय रिजर्व बैंक के पहले गवर्नर कौन थे? सर ओसबोर्न स्मिथ। भारतीय रिजर्व बैंक के पहले भारतीय गवर्नर थे सी डी देशमुख। वर्तमान में 25वें गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जी सेवन कृषि मंत्रियों की आभासी बैठक की मेजबानी कौन करेगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए जर्मनी। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस बैठक के बारे में। वैश्विक खाद्य सुरक्षा पर रूस के यूक्रेन के आक्रमण के प्रभाव और खाद्य बाजारों को सर्वोत्तम रूप से स्थिर करने के तरीकों को संबोधित करने के लिए जर्मनी जी सेवन कृषि मंत्रियों की एक आभासी बैठक आयोजित करेगा। अब डिस्कस करेंगे टॉप फाइव लेटेस्ट बैठक जो कि हाल ही में हुई हैं। 2022 की पहली ब्रिक्स शेरपा की बैठक आभासी रूप से 18 से 19 जनवरी 2022 तक किस देश की अध्यक्षता में आयोजित की गई? तो फ्रेंड्स याद रखना है चाइना। छियालीसवीं जीएसटी परिषद की बैठक की अध्यक्षता किसने की? निर्मला सीतारमण ने, जो कि वर्तमान में वित्त मंत्री हैं। वन ओशन समिट की उच्च स्तरीय बैठक को किसने संबोधित किया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। 2023 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा भारत, याद रखिएगा मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है। पहले भारत मध्य एशिया शिखर सम्मेलन की मेजबानी किसने की है? तो फ्रेंड्स याद रखना है भारत ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर कितनी महिलाओं को नारी शक्ति अवार्ड से सम्मानित किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी 29 महिलाओं को। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, 2022 तक दुनिया का सबसे बड़ा कच्चा तेल उत्पादक देश कौन सा है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए अमेरिका, जबकि दूसरे स्थान पर है रसिया। डिस्कस कर लेते हैं अमेरिका के बारे में।
अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डीसी है, राष्ट्रपति जो बाइडन है, उपराष्ट्रपति कमला हैरिस है और मुद्रा है अमेरिकी डॉलर। तो फ्रेंड्स, ये था आज का करंट अफेयर। अब डिस्कस कर लेते हैं daily static GK dose. Koneru Humpy किस खेल से संबंधित है? शतरंज से। विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? कोनेरू हम्पी है। बलवंत राय मेहता समिति का गठन किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में। चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई थी? बारहवीं अनुसूची। जिस मिट्टी में केसर की खेती की जाती है उसे कहा जाता है करेबा। भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है हेमिस नेशनल पार्क। दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है विक्टोरिया झील। अब आप लोग जल्दी से कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि नील नदी का उद्गम कहाँ से होता है। विश्व का सबसे बड़ा सफ़ेद मगरमच्छ पार्क कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स याद रखना है उड़ीसा में। कल की क्लास का कोई रिवीजन कर लेते हैं। सिलिनेक्स भारत और किस देश के बीच एक द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास है? श्रीलंका के साथ। माइक्रोसॉफ्ट किस शहर में भारत का सबसे बड़ा डेटा सेंटर क्षेत्र स्थापित करेगा? हैदराबाद में। स्टडी इन इंडिया मीट 2022 का उद्घाटन कहाँ किया गया? बांग्लादेश की राजधानी ढाका में। किस केंद्र शासित प्रदेश ने स्कूल हेल्थ क्लिनिक का उद्घाटन किया है? नई दिल्ली ने। भारत की तेईसवीं महिला ग्रांड मास्टर कौन बन गई हैं? प्रियंका नुटक्की। किस देश ने फेसबुक के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करते हुए देश में फेसबुक पर पूर्णतः प्रतिबंध लगा दिया है? रसिया ने। भारत और किस देश के बीच राजनयिक संबंधों की स्थापना की पिचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई है? नीदरलैंड में। पाकिस्तान के किस पूर्व राष्ट्रपति का बानवे साल की उम्र में निधन हो गया है? र-, रफीक तरार का। आईएसएसएफ विश्व कप में श्री निवेदिता ने महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक। किसने विज्ञान और पर्यावरण केंद्र की भारत की पर्यावरण रिपोर्ट की स्थिति 2022 जारी की है? भूपेंद्र यादव ने। केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम राज्य मंत्री का नाम बताइए जिन्होंने हाल ही में संभव और स्वावलंबन पहल शुरू की है? भानु प्रताप सिंह वर्मा ने। किस कंपनी ने मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2022 बार्सिलोना में आयोजित किया है? Global system for mobile communication association ने। अगर आप लोगों को इन पॉइंट के बारे में डिटेल से जानना है तो कल की क्लास देख सकते हैं। कल की क्लास में आपसे जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनके आंसर एक बार देख लेते हैं। किस देश के लॉन्ग मार्च एट रॉकेट ने 22 उपग्रहों को लॉन्च किया है? चाइना। वायुसेना की पश्चिमी कमान के नए कमांडिंग इन चीफ कौन बने हैं? श्री कुमार प्रभाकरन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोकारो स्टील लिमिटेड की स्थापना किसकी सहायता से की गई थी? सोवियत संघ की सहायता से।
किस राज्य में मुख्य भाषा खासी है? मेघालय में। टीबी हारेगा देश जीतेगा अभियान का लक्ष्य किस वर्ष तक रखा गया है? 2024 तक, सॉरी 2025 तक। अब आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चन हैं जिनके आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। राजस्थान हाई कोर्ट के कार्यवाहक जस्टिस के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने मन्नार की खाड़ी, पाक की खाड़ी में डुडोंग के लिए भारत के पहले संरक्षण रिजर्व की स्थापना का निर्णय लिया है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सत्तावन का विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ? नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान है? तो इन सब के आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही क्लास को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आज की क्लास हमारी यहीं समाप्त होती है। Thank you, thank you so much.